दोस्तों, आज आपके साथ एक ऐसी वनस्पति के बारे में जानकारी शेयर कर रही हूँ जो हमारे घर की सुंदरता को तो बढ़ाती ही है, साथ ही साथ हमें कई बीमारियों से भी बचाती है। आज एक ऐसे मेडिसिनल प्लांट के बारे में आपको जो जानकारी शेयर कर रही हूँ दोस्तों, वो प्लांट है नौबची का पौधा। नौबची का पौधा बोला जाता है, बहुत सी जगह पर नाइन ओ क्लॉक फ्लावर कहा जाता है, बहुत से लोग इसे ऑफिस फ्लावर भी कहते हैं। सुबह नौ बजे इसके फूल खिलते हैं और जैसे जैसे शाम होती है दोस्तों, इसके फूल बंद हो जाते हैं। आप देख सकते हैं अभी शाम के पाँच बज रहे हैं और इसके जितने फूल हैं दोस्तों, सभी फूल बंद हो चुके हैं। इसलिए मैं आपको शूटिंग में नहीं दिखा रही हूँ, इसीलिए तो इसे ऑफिस फ्लावर कहा जाता है। जैसे ऑफिस का टाइम होता है ना, नौ बजे दस बजे जो ऑफिस खुलता है और शाम को ऑफिस बंद होता है, वैसे ही इसके फूल बंद हो जाते हैं। कई जगह पर इसे टेन ओ क्लॉक फ्लावर भी कहा जाता है। आपके क्षेत्र में नौबची के पौधे को किस नाम से पुकारा जाता है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। गर्मी के मौसम में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है दोस्तों और हमें इसे ज़रूर लगाना चाहिए। इसे लगाना इतना आसान है। आप इसकी जो डंडियाँ देख रहे हैं, इसका जो स्टेम देख रहे हैं, बस बिना जड़ के सिर्फ इस स्टेम को आप मिट्टी में लगा दें। आप देखेंगे कि ये जो पौधा है तेज़ी से फैलने लगेगा, तेज़ी से ये फ्लावरिंग करने लगेगा। इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है। तो इस तरह से यहाँ पर मैं जो नौबची की घास बोला जाता है, बहुत से लोग इसे नौबची की घास बोलते हैं, पौधा बोलते हैं। और इसके पतले पतले जो स्टेम है दोस्तों, इसकी जो पत्तियां हैं हरी हरी, आप किसी भी चर्म रोग में यदि इसकी पत्तियों को लगाते हैं दोस्तों, चर्म रोग बिल्कुल ही ठीक हो जाता है। इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और इसके साथ ही साथ दोस्तों, यदि इसकी पत्तियों को पीस कर, इसके फूलों को पीस कर, आज मैं आपको फूल नहीं दिखा पा रही हूँ क्योंकि फूल सारे बंद हो चुके हैं, फूल और पत्तियों को पीस कर उसका लेप यदि आप अपने चेहरे पर लगाते हैं तो चेहरे के सारे दाग धब्बे दूर होते हैं। चेहरे पर बहुत अच्छा निखार आता है। हमारी स्किन जो होती है दोस्तों, बहुत अच्छी, बहुत ही बढ़िया ग्लोइंग स्किन हमारी होती है। तो इस तरह से इसकी पत्तियों का और फूलों का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा हेयर फॉल से परेशान है, बालों के झड़ने से परेशान है, तो भी इसकी पत्तियों को कूट कर पीस कर इसका एक चम्मच रस ले लें और एक चम्मच रस में आप नारियल का तेल मिलाकर बालों की जड़ों पर लगाएं। बालों का झड़ना बंद होता है, सफ़ेद बालों की समस्या दूर होती है। तो इसका इस्तेमाल दोस्तों आप लोग अपने स्किन के लिए कर सकते हैं, चेहरे के दाग धब्बों को दूर करने के लिए आप इसके फूल और पत्तियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। बालों के लिए करना है तो केवल इसकी हरी पत्तियों का आपको इस्तेमाल करना इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है दोस्तों। आप चाहें दोस्तों तो इसकी ये जो पत्तियां भी मैं तोड़ रही हूँ, सबसे पहले तो आप इसे एक बार पानी से धो लें और तोड़ने के बाद जितने इसके स्टेम निकल रहे हैं, डंडियाँ निकल रही दोस्तों, कभी भी इसके स्टेम को फेंकेंगे नहीं। आप इसके स्टेम को जहाँ भी मिट्टी है, जहाँ भी जगह है आपके यहाँ, या किसी भी गमले में आप इसके स्टेम को वापस लगा दें। ये वापस चार पाँच दिन बाद बहुत अच्छी तरह से पनपने लगेगा और फिर से इसकी डंडियाँ फ्लावरिंग करने लगेंगी।
तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है दोस्तों, और बहुत से ग्रंथों में इसका उल्लेख किया गया है, इसके फ़ायदों के बारे में कहा गया है दोस्तों। आयुर्वेद में भी इसका बहुत ज़्यादा महत्व है। बहुत सी दवाई को बनाने में भी इसकी पत्तियों और फूलों का इस्तेमाल किया जाता है। चेहरे के रंग को गोरा करने के लिए, खूबसूरत करने के लिए, चेहरे के डार्क स्पॉट को दूर करने के लिए, स्किन को ग्लोइंग बनाने के लिए भी इसके फूलों को पीस कर, पत्तियों को पीस कर, शहद के साथ मिलाकर लेप लगाकर देखें, 10 मिनट रखें। आ, 10 मिनट बाद जब चेहरा धोएंगे ना दोस्तों, आपको कमाल का रिजल्ट मिलेगा। इतना ज़्यादा ये फायदेमंद है दोस्तों। साथ ही साथ बालों को लंबा और मजबूत करने के लिए सिर्फ इसके पत्तों का इस्तेमाल करना है। बाल घने होंगे, बालों का झड़ना कम होगा, बालों की जड़ें मजबूत होंगी। तो दिखने वाली ये साधारण सी घास है दोस्तों, परंतु कितनी ज़्यादा इसका औषधि महत्व है, आप कह सकते हैं कुदरत का एक वरदान है दोस्तों। कई शारीरिक रोगों का भी आप इलाज कर सकते हैं। नोबची की घास, ऑफिस फ्लावर जो होता है दोस्तों, कई लोग नाइन ओ क्लॉक फ्लावर भी कहते हैं, इसमें भरपूर मात्रा में इसकी पत्तियों में, फूलों में विटामिन ई होता है, जो कि हमारी त्वचा के लिए, हमारे बालों के लिए फ़ायदेमंद है। तो कुछ पत्तियां मैंने तोड़ ली है और धो लिया है। अब आपको किसी भारी चीज़ में डालकर, किसी मामदस्ते में डालकर आपको इसे कूट लेना है। आप चाहें तो ग्राइंडिंग जार में डालकर इसे ग्राइंड करके इसका बढ़िया अच्छा स्मूथ पेस्ट बना सकते हैं। फिर इस पेस्ट को छन्नी से छानकर उसका जूस निकाल सकते हैं। बहुत फ़ायदेमंद है। तो इसे कूटने में यदि परेशानी हो तो कुछ बूंदें आप पानी की डाल दें। यहाँ मैंने चार पांच बूंद पानी की डाली है ताकि मैं इसे अच्छी तरह से कूट सकूँ, इसका स्मूथ पेस्ट बना सकूँ और जूस निकाल सकूँ। आप चाहें तो इसका पेस्ट भी लगा सकते हैं। दांत, खाज, खुजली, इस तरह की स्किन डिसीज में इसके पेस्ट को आप लगा कर रखें, थोड़ी देर तो लगा कर रखें, आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा, जलन शांत होगी और चर्म रोग भी दूर होंगे। इसके अलावा आपको चेहरे पर लगाना है तो फूलों को भी इसके साथ कूटना है, पीसना है, छान कर दोनों पत्तियों का और फूलों का रस चेहरे पर लगाना है शहद के साथ मिलाकर। बहुत बढ़िया फ़ायदेमंद है दोस्तों। कई बीमारियों से बचाता है इसका लेप हम, और इसकी जो पत्तियां होती हैं दोस्तों, ये अगर बालों पर लगाएंगे नारियल तेल के साथ ही आपको लगाना है। जैसे मैंने अभी आपको पीस के पेस्ट बताया ना, एक चम्मच पेस्ट है। ये देखिए मैं चम्मच से दबा के इसका जूस निकाल रही हूँ ताकि इसकी छोटे-छोटे रेशे आने ना पाए। आप चाहें तो छन्नी का इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा नारियल तेल मिलाकर बालों की जड़ों पर लगाएं। आप एक घंटे लगाकर रखें, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, हेयर फॉल रुकेगा। इसकी पत्तियों में बहुत से पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे स्किन, हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो जितना ज़्यादा ये खूबसूरत सा दिखने वाला पौधा है दोस्तों, हमारे घर की शोभा को बढ़ाता, बहुत अच्छे फूल आते हैं। आपको यहाँ छोटे फूलों वाले पौधों का ही इस्तेमाल करना है। जो छोटे फूल होते हैं ना दोस्तों, वो देसी नोबची होते हैं। आजकल तो बहुत सारी हाइब्रिड्स क्वालिटी भी आने लगी, हाइब्रिड सीड से भी इन्हें ग्रो किया जाता है, अलग-अलग रंगों के गुलाबी लाल फूल वाले का ही इस्तेमाल करना है। वह देसी ये होता है दोस्तों, देसी फूल होता है, देसी नोबची होता है, छोटा फूल वाला, छोटे फूल का ही इस्तेमाल करना है। इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा होती है बजाय हाइब्रिड क्वालिटी के। तो इस तरह से ये आपके चर्म रोग को दूर करेगा, आपके चेहरे पर बहुत बढ़िया निखार आएगा, बालों के झड़ने को बंद करेगा और इसका आयुर्वेद में इसीलिए इतना ज़्यादा महत्व है। दोस्तों, वीडियो कैसा लग रहा है, इन्फॉर्मेशन कैसी लग रही है, वीडियो जरा भी पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो देखिए अब यहाँ पर एक चम्मच रस, जिसमें कि अभी मैंने आपको चेहरे पर लगाना बताया है, आपको शहद के साथ मिलाकर लगाना है, बालों में लगाना है तो नारियल का तेल। यदि आपके पास नारियल का तेल नहीं है, आप लोग नहीं लगाते हैं, आप यहाँ पर ऑलिव ऑयल डाल सकते हैं, आप लोग सरसों का तेल लगाते हैं, आप वो भी डाल सकते हैं। पर नारियल का तेल ऐसा होता है दोस्तों, कोकोनट ऑयल, जिसमें सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से इन्फ्यूज़ हो जाती हैं, मिल जाती हैं और हमें एप्लीकेशन में आसानी होती है। और एक घंटा लगा कर रखें, बालों के लिए किसी वरदान से कम नहीं दोस्तों, इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है देसी नोबची। तो आपके क्षेत्र में जो बोलते हैं दोस्तों, मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। बहुत सारे इसमें न्यूट्रिएंट्स होते हैं, पोषक तत्व होते हैं। तो मामूली से दिखने वाली ये घास कहीं नज़र आए तो इसे आप अपने घर पर ज़रूर लगाएं। बहुत ही तेज़ी से ये फैलती है दोस्तों, कई रोगों का काल है ये, और गर्मी के मौसम में ये बहुत बढ़िया फ्लावरिंग करता है ये पौधा। लगाने में मैंने आपको बता दिया, जड़ की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक छोटी सी कटिंग से आप इसे लगा सकते हैं दोस्तों। बहुत तेज़ी से ये फैल जाती है चारों तरफ, पानी नहीं भी देंगे आठ दस दिन तो भी ये पौधा सर्वाइव कर जाता है। तो इसे अपने घर पर ज़रूर लगाएं, इसके फ़ायदे ज़रूर उठाएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब करें।